Hlw Dosto, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बहुत ही बड़ा अपडेट आ रहा है आज के न्यूज़ में, जो कि साइबर अपराध से रिलेटेड है। तो आप लोग को समझना बहुत ही ज़रूरी है और इससे रिलेटेड बहुत सारा केस आ चुका है, तो आप लोग को बच के रहना जरूर है। तो आप लोग को पूरा न्यूज़ समझते हैं हम लोग क्या है। देख पा रहे हैं आप लोग भास्कर न्यूज़ में आया हुआ है। देखो, बच्चों की गिरफ्तारी के नाम पर अभिभावक को ब्लैकमेल कर रहे हैं क्रिमिनल, पुलिस ने जारी की एडवाइजरी। ठीक है, तो देखो क्या है, साइबर गिरोह का नया फ्रॉड है, ये नया फ्रॉड है, किस तरह से ये फ्रॉड कर रहा पूरा भी हम लोग समझेंगे। डिजिटल अरेस्ट, धनबाद में ऐसे सत्तर मामले देख पा रहे हो, सत्तर मामले तक आ चुका है, तो आपको भी सावधान रहने की जरूरत है। तो समझ लेते हैं क्या है, साइबर फ्रॉड का नया हथियार है डिजिटल अरेस्ट। देख पा रहे हो ये डिजिटल अरेस्ट इसका नाम रखा गया है। इसमें आम लोगों को इन्वेस्टिगेशन एजेंसी का अधिकारी बनकर विदेशी व देसी नंबर से जनरल कॉल व व्हाट्सएप कॉल कर ठगा जा रहा है। ठीक है, धनबाद में अभी तक सत्तर से अधिक अभिभावकों के पास इस तरह के कॉल आ चुके हैं। इसमें तीन मामले की शिकायत पुलिस से भी कर, कर दी गई है। ठीक है, कॉलर ऐसे अभिभावकों को निशाना बना रहे हैं, मतलब ऐसे माता पिता को निशाना बना रहे हैं जिनके बच्चे <clears throat> दूसरे शहर में रह के पढ़ाई कर रहे हैं। देख पा रहे हो, इनके नाम लेकर अभिभावकों को कॉल करके कहा <clears throat> कहा जाता है कि आपका बच्चा रेप केस, नशीले पदार्थ के साथ पकड़ा गया है। बच्चों की गिरफ्तारी का डर दिखा के वो पैसे की मांग करते हैं। कुछ अभिभावकों ने बच्चों के भविष्य को देखते देखते हुए भुगतान भी कर दिया। देखो, कुछ लोग इसके जंगल में फंस भी चुके हैं। ठीक है, तो इन मामलों इन मामलों में एक बात सामने आई है कि फ्रॉड करने वाले साइबर अपराधी घटना को अंजाम देने के लिए देख पा रहे हो एआई जिसको बोलते हैं आर्टिफिशियल एजेंसी का भी इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तरह इस तरह के मामले को लेकर धनबाद एसपी एसएसपी एचपी जनार्दन ने एडवाइजरी जारी की। तो एडवाइजरी क्या जारी किया है समझ लेते हैं कि ऐसे ऐसी परेशानी आए तो क्या करे और क्या नहीं। देखो ये सब एडवर्टाइजरी आप लोगों को समझ में आना चाहिए, आप लोगों को समझना है और आप लोग को सावधान रहना। देखो बच्चों की गिरफ्तारी के लिए एडवाइजरी ये सब है कि देखो क्या करे। देखो अनजान नंबर खासकर जो देखो नाइन टू जो नंबर होगा से शुरुआत होते हैं, आने वाले कॉल व वीडियो कॉल को रिसीव ना करे। देखो ये पहला आप लोग का है। देखो अनजान व्यक्ति जिसको आप जानते नहीं हो, अनजान व्यक्ति को अपने बच्चे अथवा परिवार के बारे में जानकारी ना दे, निजी सूचनाएं गोपनीय रखे। देखो ये नहीं सोचना कि जिसको जानते नहीं हो आप लोग अच्छे से, ये कहाँ रहते हैं कहाँ नहीं, तो उनको ज़्यादा डिटेल नहीं बताना है। ठीक है, यदि आपका बच्चा दूसरे शहर या देश में है तो वहाँ के जरूरी संपर्क नंबर अपने पास रखे ताकि जरूरत समय पड़ने पर वेरीफाई कर सके। मतलब कहने का मतलब आपका बच्चा समझ लो बाहर है तो अगल बगल दो तीन चार कॉन्टैक्ट आप लोग को जरूर रखे कि बाद में कंफर्म आप लोग कर सकते हो कि ये जो बता रहा कि सच घटना है। ठीक है, क्योंकि ये कभी कभी यदि सच भी हो जाता है तो समझ लो कि आप लोग का तो कोई खबर देने वाला होगा, तो कंफर्म कर लेना है आप लोग को, दो तीन कॉन्टैक्ट रखना, ये चीज जरूरी, बहुत ही जरूरी है ये वाला। ठीक है, खुद को यदि कोई खुद को पुलिस, सीबीआई और क्राइम ब्रांच का अधिकारी अथवा वकील बता रहे हैं तो फौरन भरोसा ना करे, तो फौरन भरोसा ना करे, थोड़ा वेरीफाई करे फिर करे, हड़बड़ाना नहीं है। ठीक है, अब देखो यहाँ बताया गया अगर आप साइबर फ्रॉड का शिकार हो जाते हो तो अब देखो नजदीकी थाने में संपर्क करें, इसकी शिकायत आप लोग देखो साइबर क्राइम गवर्नमेंट अथवा cyber crime helpline toll free number देखो उन्नीस सौ तीस पर फोन कर मदद भी ले सकते हैं। तो ये आप लोग का तीन है, थाना जा सकते हैं, ये वेबसाइट के माध्यम से कर सकते हैं, या उन्नीस सौ तीस में आप लोग फोन करके पता कर सकते हो क्या करना है आप लोग को। ठीक है, अब देखो चाइल्ड पोर्नोग्राफी कंटेंट वाले सभी सोशल मीडिया ग्रुपों से दूर रहें। देखिए ऑटो डाउनलोड बंद करें, एक ऑटो डाउनलोड होता है उसको आप लोगों को बंद करके रखना है, ठीक है। देखो ऐसे किसी भी सोशल मीडिया ग्रुप से ना जुड़े जिसमें चाइल्ड पोर्नोग्राफी जैसी सामग्री अपलोड होती है, ठीक है। देखो अपने सोशल मीडिया सेटिंग को मजबूत रखें ताकि बगैर अनुमति के अनुमति के आपको कोई भी ग्रुप में ना जोड़ सके। देख पा रहे हो, अपने सोशल मीडिया अकाउंट की सेटिंग में जाके ऑटो डाउनलोड, एगो ऑटो डाउनलोड बंद रखिए, इसको आप लोग देख लेना यूट्यूब में कैसे बंद होता है और आप लोग बंद रखें ताकि आपके चाहे बगैर कोई वीडियो फोन मेमोरी में सेव ना हो, ठीक है। देखो कोई वीडियो फोटो फोन मेमोरी में सेव ना हो, ठीक है। देखो ये क्या है, नहीं है कोई नियम कानून, देखो नहीं है कोई नियम कानून। देखो भारतीय कानून में डिजिटल अरेस्ट को लेकर कोई कानून नहीं है, इस कारण कॉलर के कहने पर कोई काम ना करे। देख पा रहे हो, अपनी निजी जानकारी जैसे बैंक खाते, PAN, Aadhaar number, pin code किसी से साझा ना करे। कोई भी जबरन किसी अकाउंट में पैसे डालने का दबाव बना रहे तो ऐसा हरगिज ना करे। तो ये सारा चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखना है, जो कि बहुत सारा केस आ चुका है कि आप लोग का ज़्यादातर जिनका माता पिता मतलब लड़के मतलब बाहर में काम करते हैं वो लोग को शिकार किया जा रहा है। तो ये आप लोग का हो रहा है, इस तरह का कॉल आता है तो आप लोग हमेशा दूर रहे, वेरीफाई करें, तभी आप लोग कुछ कदम उठाए। तो उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। इस तरह से अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लेना है। मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।